Hi everyone, welcome to coding scenes. और आज हम बात करेंगे फोर पिलर्स ऑफ OOP यानी कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। टेंशन नहीं लेना, पहले शुरुआत करेंगे Encapsulation से। फोर पिलर है तो चार ही होंगे। तो Encapsulation का बात करते हैं। Encapsulation मतलब सीधी सी बात है, OOP के पहले यानी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के पहले जो भी प्रोसीजरल प्रोग्रामिंग होती थी, जहाँ पे फंक्शंस जो मॉडिफाई करते थे डेटा को और विदाउट वहाँ पे कोई रियल स्ट्रक्चर नहीं होती थी। अभी हमारे पास OOP है यानी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है। इस केस में हमें एक कंटेनर मिलता है। कंटेनर मान लीजिए एक रियल, आप एक रियल लाइफ ऑब्जेक्ट मान लीजिए, I mean जिसमें कि let's say एक ऑब्जेक्ट कार मान लीजिए, कार के व्हील्स हो गए, उसके फंक्शनैलिटी हो गई, जैसे कार ड्राइव होती है या फिर इंजन स्टार्ट होता है, ये सब उसके बिहेवियर है। डेटा मतलब ऐसा मान लीजिए जैसे कि उसके लाइक कलर क्या है, व्हील्स कितने हैं, हुँ? कितना महंगा है, जो भी चीज़ है। एग्जाम्पल के लिए let's say हम एनिमल मान लेते हैं, तो ये अपनी डेटा है और ये अपनी बिहेवियर है। अब कैसा है कि ये बेसिकली एक क्लास है, यानी कि हम यहाँ पे क्या कर चुके हैं, इनकैप्सुलेट कर चुके हैं। ये चीज़ अलग अलग नहीं है, यानी कि एक एनिमल जो ब्लूप्रिंट है, अगर कोई भी एनिमल बोलता है तो let's say यहाँ पे मैंने दो ही लिखा है और भी लिख सकते हो। तो यहाँ पे आप बेसिकली डेटा और उसकी बिहेवियर एक साथ लिख सकते हैं और बेसिकली रिप्रेजेंट करके एक रियल ऑब्जेक्ट को, राइट। और ये चीज़ हमें OOP में मिलता है यानी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में। और बेसिकली Encapsulation मतलब आप इनकैप्सुलेट कर रहे हो, यानी कि आप बिहेवियर और मेथड को एक ही चीज़ में, सॉरी आप डेटा और बिहेवियर को एक ही चीज़ में इनकैप्सुलेट यानी पैक कर रहे हो, ठीक है। तो उसको बोलते हैं Encapsulation, यानी कि बेसिकली एक कैप्सूल के अंदर जो भी चीज़ है आप रख रहे हो, मतलब आप मीनिंग समझ लो। दूसरा है Abstraction. Abstraction मतलब कैसा है कि अब ये हमारी ऑब्जेक्ट यानी एक अपनी क्लास है। अब Abstraction मतलब कि जो भी आप चाहते हो किसी को कि ये क्लास यूज़ करे, तो उसको अभी बेसिकली इसके अंदर क्या लिखना है, कैसे लिखना है, जो भी कैलकुलेशन हो रही है, अभी जो भी चीज़ है उसका ध्यान नहीं देना है। यहाँ पे चीज़ें अब्स्ट्रैक्ट है, यानी कि उससे यानी छिपी हुई है, यानी कि उसको इन सब चीज़ों का ख्याल नहीं रखना। वो सिंपल क्या कर सकता है, एनिमल नाम का ऑब्जेक्ट बना सकता है और उसको यूज़ कर सकता है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे यूज़ किया और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एनिमल डॉट स्पीक, राइट। तो मुझे मतलब नहीं कि बेसिकली ये कैसे, किसने लिखा, क्या लिखा। मतलब छोटा सा एग्जाम्पल, let's say यहाँ पे बहुत बड़ी कैलकुलेशन होती तो आपको हर बार इन कैलकुलेशन का ध्यान नहीं रखना है कि भाई अब मान लीजिए वेदर कैलकुलेशन है या फिर टेम्परेचर कैलकुलेशन, तो आपको ध्यान नहीं देना है कि वो कैसे कैलकुलेट हो रही है, आपको बस यूज़ करना है, यानी कि वो चीज़ें अब्स्ट्रैक्ट की गई हैं आपसे, ठीक है। यानी ईजियर वे में अगर let's say आप कुछ भी यूज़ करते हो, जैसे JavaScript में नॉर्मली अगर आप यहाँ पे let's say local storage use कर रहे हो, तो बेसिकली हमें पता है कि यहाँ पे सेट आइटम करेंगे और यहाँ पे जो भी की देना है let's say के, और मैंने यहाँ पे डेटा थ्री रख दिया और ये सेट हो गई है ना। और गेट करने के लिए local storage dot get item करेंगे और यहाँ पे मुझे फिर से की देनी पड़ेगी जो मेरा के है, और मुझे थ्री मिल जाती है। तो यहाँ पे अब्स्ट्रैक्ट Abstraction मतलब क्या हुआ, लोकल स्टोरेज जो है बेसिकली आपको नहीं पता राइट कि कैसे काम कर रहा है, इसके पीछे क्या कोड लिखी गई है। आपको उन्होंने बोला लोकल स्टोरेज टाइप करो और तुम्हें जो करना है उसके ऊपर मेथड है, इस ये सारे मेथड दे दिया है और वो कॉल करो। तो बेसिकली आपको लोकल स्टोरेज कहीं दिख रही है क्या? नहीं, राइट। आपको सिंपल वैसे ही आपने क्या किया, एक ऑब्जेक्ट दे दिया कि लो तुम न्यू एनिमल यूज़ करो और एनिमल के ऊपर स्पीक है, यानी कि आप इन चीज़ों को अब्स्ट्रैक्ट रख रहे हो, लोगों से छिपा रहे हो, ठीक है।
बेसिकली Abstraction में प्राइवेट मेंबर्स भी होते हैं जो JavaScript उस पर काम कर रहे हैं। मे बी आने वाले दिनों में हम यहाँ पर प्राइवेट मेंबर्स भी यूज़ कर पाएंगे। अभी के लिए तो हम सिंपली अंडरस्कोर यूज़ करते हैं खुद को बेवकूफ़ बनाने के लिए, यानी दूसरे को पता चले कि यहाँ कि भाई let's say कि ये प्राइवेट है, इसको मत छेड़ो, है, लेकिन एक्सेस तो कर ही सकते हैं बाहर से, ना। तो अभी प्राइवेट नाम का कोई चीज़ नहीं है प्राइवेट मेंबर में नाम का JavaScript में, बट आने वाला है, ठीक है, क्लास के अंदर। तो बेसिकली Abstraction का मतलब यही है। दूसरा अगर हम बात करें तो आता है Inheritance, ठीक है। Inheritance मतलब सिंपल सी बात है कि अब मुझे let's say कि मैंने और एक क्लास बना लिया जो हमने ऑलरेडी पिछले में देख लिया, जैसे डॉग, ठीक है। अब ये एक्सटेंड करेगा किसको, एनिमल को, और यहाँ पर हम बेसिकली यहाँ पर कलर दे दिया हमने, let's say मेरा डॉग का कलर क्या है, वाइट है। तो बेसिकली आप क्या कर रहे हो, एक्सटेंड कर रहे हो, और आप यहाँ पर डॉग का इंस्टेंस बना सकते हो विदाउट सीधा, ठीक है। यहाँ पे लिखा मैंने टॉमी, और आप डॉग डॉट स्पीक कॉल करोगे, टॉमी डॉट स्पीक, तो ये काम करेगा, राइट। अगर मैं यहाँ पे जाऊँ तो यहाँ पे ये देखिए ये रन कर रहा है, राइट। अगर मैं रिफ्रेश करूँ तो भी, यानी कि आप बेसिकली क्या कर रहे हो, आप Inheritance कर रहे हो, यानी कि जो भी पेरेंट की चीज़ें आप रीयूज़ कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। सो ये Inheritance हमें प्रोवाइड करती है oops के अंदर। ये हमारा कौन सा है, तीसरा पिलर। चौथा कौन सा है, Polymorphism. Polymorphism एग्जैक्टली हम JavaScript में समझना है तो सिंपल से ऐसे समझ सकते हैं कि बेसिकली यहाँ पे concept of reusing a single piece of code multiple times, यानी कि आप सिंगल पीस ऑफ कोड को मल्टीपल टाइम्स कैसे यूज़ कर सकते हो, Polymorphism उसके बारे में बात करते हैं। बेसिकली Polymorphism मतलब एक चीज़ की कितनी आकार हो सकती है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप बात करोगे वाटर का, ठीक है, तो वाटर को आप एज अ आइस यूज़ कर सकते हो, right, as a vapour use कर सकते हो, है ना। अब स्पेलिंग आप समझ लेना, गैस भी यूज़ कर सकते हो। तो इतनी सारी चीज़ें हैं, वाटर के कितने फॉर्म्स हैं, यानी कि Polymorphism मतलब कि एक चीज़ की कितनी सारी फॉर्म है और उसको कैसे यूज़ कर सकते हो। बेसिकली ऑब्जेक्ट तो एक ही है वाटर, राइट, उसके इतने सारे फॉर्म्स हैं। बट यहाँ पे कैसा अगर समझना है तो सिंपल सा है कि अब मेरा स्पीक मेथड है, ठीक है, बेसिकली ये पीस ऑफ कोड है, मैं इसको मल्टीपल ऑब्जेक्ट के लिए कैसे यूज़ कर सकता हूँ मल्टीपल टाइम। Let's say मेरा, मैं इसको क्या करता हूँ, कॉपी करता हूँ, यहाँ पेस्ट करता हूँ, ठीक है, पेस्ट नहीं पेस्ट करता हूँ, और यहाँ पे मैंने लिखा कैट। अब बेसिकली यहाँ पे मेरा कैट का कलर, let's say मेरा फैंसी कैट है तो मेरा ब्लू कलर का है। अब मैंने यहाँ पे क्या लिखा, अब मुझे, मुझे डॉग कैसा है ना कि अब मुझे पता है कैसे बोलता है, तो मैं यहाँ क्या करूँगा, स्पीक डिफाइन कर दूँगा, ठीक है, यहाँ पर, और मैं यहाँ पे लॉक, यहाँ पे बी, यहाँ पे डॉग बार्क्स, ठीक है, ऐसे लिख दिया। सेम मैंने क्या किया, मैंने वापस कॉपी किया मेथड, ये यहाँ पे मैंने क्या किया, कैट म्यू कर दिया। सो बेसिकली आप देख रहे हो डिपेंडिंग अपॉन ऑब्जेक्ट आप कैसे, डिपेंडिंग अपॉन ऑब्जेक्ट आप उसको कैसे कस्टमाइज़ कर पा रहे हो, यानी कि ये बेसिकली आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, यहाँ पे और एक अगर मैं क्लास बन, इंस्टेंस बना दूँ, मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पेस्ट करता हूँ, यहाँ पे मैंने लिखा कैट, ये मेरी कैट है, let's say इसका नाम let's say Pinky है, मतलब अभी पिंकी दे दिया। अब यहाँ पे देखिए बेसिकली मैंने क्या किया, ओवरराइट कर दिया, राइट, मेथड को, यानी कि मैंने क्या किया, ओवरराइट किया। अब इससे क्या होगा, अगर मैं इस पे जाता हूँ तो डॉग बार्क्स कैट म्यूज, यानी कि ये दोनों काम कर रहा है। अब ये मेथड है, इसके इतने फॉर्म्स है, मैं इसको अपने तरीके से यूज़ कर पा रहा हूँ, है ना। यानी कि ज़रूरी नहीं कि आप यही यूज़ करना था, मैंने क्या किया, ओवरराइट कर दिया। तो बेसिकली JavaScript में पॉली Polymorphism का कॉन्सेप्ट में ये कहता है कि आप एक मल्टीपल मतलब एक मेथड को मल्टीपल फॉर्म में यूज़ कर सकते हो डिपेंडिंग अपॉन सिनेरियो है, जो भी आपके बिहेवियर है, ठीक है। इस केस में मेरा स्पीक था, अगर मैं कुछ नहीं करता तो मुझे क्या मिलता, सिंपल ये रन होती, लेकिन मैंने इसको मॉडिफाई कर दिया, यानी इसको ओवरराइड किया बेसिकली। आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, आप यहाँ मेथड ओवर राइडिंग कर रहे हो, ठीक है, सेम यहाँ पे भी कर रहे हो। तो बेसिकली ये क्या कॉन्सेप्ट था, Polymorphism. सो आई होप इसके बारे में आप और भी पढ़ सकते हैं, लेकिन बेसिकली थोड़ा सा हमें ध्यान में रखना था कि ये जो चार पिलर है ये हमारे पास क्या है। सो पहला Encapsulation, दूसरा Abstraction, Inheritance, Polymorphism, यही सब चीज़, यही चारों पिलर मिलकर हमें ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग को सपोर्ट करती है, ठीक है। और आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया तो डिसलाइक पे अपनी चप्पल छोड़ के जाइए। मिलते हैं अगली वीडियो में, थैंक यू सो मच.